जार्खन बिढान सभा के मौनसुन सत्र का आज पहला दिन है और विधायकों के तेवर आप देख सकते हैं कि विधायकों के तल्क तेवर जो है वो देख रहे हैं और आज का जो हम मुद्दा है वो रास्रपती दौती मुर्मु को अपमानित करने वाले जो कॉंग्रेसी नेता का बयान आया है इसे लेकर के और जितने भी भाजपा विधायक हैं वो सभी यहां प्रदर्शन कर रहे हैं भानु प्रताप साही है भाजपा के विधायक अपनी आवाज को यहां बुलंग कर रहे हैं भानु जी लगता नहीं है कि मौनसुन सत्र में जो तेवर आप लोगों के हैं सरकार को घेरने की तयारी है वो पूरी मजबूती के साथ हम लोगों की पूरी तयारी है या गिरी हुई सरकार है या घिरी हुई सरकार है और आप देख रहे हैं कि किस तरह से कॉंग्रेस पार्टी ने हमारे महामहिम राश्टपती को जो एक आदिबासी की बेटी और ब अपवती समझने का काम करती है वो सोचती है कि जब कभी कोई राष्टपती बने या प्रधान मंत्री बने तो वो इंद्रा गांधी के नहरू के परिवार से ही बने और कोई भी गरीब दलीत आदिवासी महिला उस कुरसी पर बैठे या उनको पच नहीं पा रहा है इसलिए ल मुद्धा देखते जाईने ओ昨र सरकार को हम लोग पसीना चुडा देंगे पानी पिला देंगे सरद के लोग जरूढ दिखाने का काम करते थो सरकार को पसीना चुडाने वाले हैं इस बार भाघपा पर जो फीडायक हालाके हर बार जो है इस बार सरकार को घेरने की तैयारी है, हलाकि आज राष्ट्रपती दौपदी मुर्मू को ले करके आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आगे कि क्या मुद्धा होगा। महिला पुलिस पदादी कारी को जो गोगाई का गाड़ी पकरने में किस तरह से कुचल दिया गया। अब यह देखना होगा। अब यह देखना होगा। अब यह देखना होगा। अब यह देखना होगा। अब यह देखना होगाव।